My dear students and friends, मैं DrKSDhounsi आप सभी का KSD Maths Classes में स्वागत करता हूं। आज हम इस वीडियो लेक्चर में Virtual Work और इसका क्वेश्चन नंबर थर्ड डिस्कस करेंगे। ओके, तो प्लीज़ बड़े ध्यान से आप इस वीडियो को सुनिएगा, लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल KSD Maths Classes को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। और मैं मेरे इस यूट्यूब चैनल पर हायर मैथमेटिक्स से रिलेटेड वीडियोज़ अपलोड करता हूँ। ये videos integrated courses, engineering courses और हायर मैथमेटिक्स यूजी और पीजी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट्स हैं। तो प्लीज़ आप मेरी इन वीडियोज़ को अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि वो भी एग्ज़ाम के अंदर इनका बेनिफिट उठा सकें। और जो हमारे ऑनलाइन कोर्सेज हैं उनका जो मैंने लिंक है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पार्ट के अंदर अपलोड किया हुआ है, तो आप वहाँ से लिंक की हेल्प से आप हमारे ऑनलाइन कोर्सेज भी परचेज कर सकते हो। तो ओके, तो आइए हम आज का क्वेश्चन स्टार्ट करें। तो इस क्वेश्चन नंबर थर्ड की स्टेटमेंट देखिए आप। Okay, what is the statement of question number third. ठीक है, तो स्टेटमेंट से पहले मैं आपको समझाना चाहूँ, देखो इस क्वेश्चन के अंदर इसने क्या लिखा हुआ है, एक रम्बस, ठीक है, एक समचतुर्भुज है, अर्थात उसकी चारों साइड इक्वल हैं बट एंगल 90 के नहीं है। तो देखो क्या है ये, मैंने ठीक है एक रैम्बस बनाने की कोशिश की है यहाँ पर। तो देखो अगर मैं यहाँ पर इसको इस कॉर्नर से लटकाता हूँ तो क्या हो रहा है, कोलैप्स हो रहा है। ये देखो आप, मैं दूर करने की कोशिश करूँ, छोड़ते क्या हो रहा है, पास हो रहा है ये। तो अब हमारे क्वेश्चन की लैंग्वेज क्या है कि एक रैम्बस समचतुर्भुज और उसकी ऊपर की जो साइड्स हैं, ऊपर की जो दोनों भुजाएं हैं, उनके मध्य बिंदुओं पर एक रॉड लगा दी जाती है। क्यों? ये सेंट मिडल पॉइंट है इस रॉड का, ये इस रॉड का मिडल पॉइंट है। यहाँ पर अगर हम बीच में रॉड लगाएंगे तो क्या होगा, अब ये अंदर नहीं जा सकेगा, ध्यान दो आप। क्यों ये रॉड रोकेगी इसको, किस चीज़ के कारण, थ्रस्ट के कारण, प्रणोद के कारण। तो वो कह रहे हैं आप प्रूफ करिए इस रॉड में थ्रस्ट, इस रॉड में क्या होगा, थ्रस्ट होगा, ये कितना आना चाहिए, ये हमारे पास आना चाहिए, इसकी वैल्यू दे रखी है इसने। Prove that the thrust of this rod is four W tan alpha, four W tan alpha proof करना है। और कब, जब प्रत्येक रॉड का वेट कितना हो, डब्ल्यू हो, weight of each rod is W and two alpha is the angle at the point of suspension. ये टू अल्फा दे रखा है इसने क्वेश्चन के अंदर, ये एंगल कितना है, टू अल्फा।
ठीक है, और हर एक रॉड का वेट कितना है, डब्ल्यू है। तो आप इस रॉड में थ्रस्ट कैलकुलेट करिए, ये हमारा क्वेश्चन है। ओके, तो क्वेश्चन की लैंग्वेज एक बार मैं पढ़ देता हूँ। For equal heavy uniform rods, heavy का मतलब क्या होगा, इनका वेट होगा, दे रखा है इसने लास्ट में क्वेश्चन के अंदर। Are freely jointed so as to form a rhombus which is freely suspended by a corner and the middle point of the two upper rods are connected by a light rod so that the rhombus cannot collapse. ठीक है, इकट्ठा ना हो, रैम्बस बना रहे, इसलिए बीच में रॉड लगा दी इसने। Prove that the thrust of this rod is four W tan alpha. जो बीच में रॉड लगाई है उसमें थ्रस्ट कैलकुलेट करनी है। यहाँ पर डब्ल्यू प्रत्येक रॉड का वेट है और टू अल्फा क्या है, angle at the suspension point, जिस पॉइंट पर उसको लटकाया हुआ है वहाँ पर एंगल कितना है, टू अल्फा है। ये चीज़ है अपने पास, ठीक है, ये टारगेट है हमारा। तो अब आइए हम इसका सॉल्यूशन लिखें। ओके, तो देखिए आप सॉल्यूशन ऑफ दिस क्वेश्चन। हम इस सॉल्यूशन के अंदर देखिए सबसे पहले मैंने क्या किया, मैंने सपोज कर लिया let A B C be a rhombus, यानी कि एक समचतुर्भुज है, दे नहीं रखा क्वेश्चन के अंदर, हम लेट करेंगे। और उसके बाद हम सपोज कर लेते हैं let A be the point of suspension, A कौन सा पॉइंट है जिसके ऊपर इसको लटकाया हुआ है। ओके, और उसके बाद अगले स्टेप के अंदर देखो उसने क्या, अगले स्टेप के अंदर हम लोग क्या सपोज कर रहे हैं, let A B equal to B C equal to C D equal to D A equal to A. हम सपोज कर लेते हैं प्रत्येक भुजा की लंबाई कितनी है, ए है। ओके, और इसके बाद W equals to weight of each rod, ये उसने दे रखा क्वेश्चन के अंदर, प्रत्येक रॉड का वेट कितना है, डब्ल्यू है, और एंगल एट ए, जिस पॉइंट पर इस सारे सिस्टम को लटकाया हुआ है वहां पर एंगल कितना है, टू अल्फा। ठीक है, तो फिर देखो डायग्राम हमारा इस टाइप का मैंने आपको भी बताया था, ये होगा हमारे पास, क्योंकि उसने दे रखा है, ये बना रहे तो यहाँ मिडल पॉइंट्स के अंदर इसने एक लाइट रॉड लगा दी और इसमें थ्रस्ट होगा। तो हमारा टारगेट है थ्रस्ट कितना होना चाहिए, फोर डब्ल्यू टेन अल्फा होना चाहिए। ओके, तो सबसे पहले हम डायग्राम बनाएंगे। तो देखो रम्बस दे रखा है इसने, समचतुर्भुज क्या होता है, इसके दो डायगोनल, एक बड़ा और एक छोटा, ठीक है, इसको हम ए पॉइंट लिखेंगे और दोनों डायगोनल कैसे होंगे, परपेंडिकुलर, इसको बी पॉइंट, इसको सी पॉइंट और इसको डी पॉइंट। देन इनको मिलाओ आप, ठीक है, ज्वाइंट करिए आप, A to B, B to C, C to D and D to A, ठीक है। और उसके बाद क्या है, अपर टू रॉड्स और इनका मिडल पॉइंट जो है यहाँ पर एक लाइट रॉड लगा दी इसने, और हम इस पॉइंट को सपोज कर लेते हैं P और इस पॉइंट को सपोज कर लेते हैं Q। एंड P और Q क्या है? Middle point of AD and AB। Okay, और अब देखो प्रत्येक रॉड का वेट कितना दे दिया इसने, W। ये लाइट है, इसका कोई वेट नहीं है। अब इस सिस्टम के अंदर चार रॉड्स हैं जो हैवी हैं, प्रत्येक का वेट W है, टोटल कितना हो जाएगा फोर डब्ल्यू। कहाँ पे होगा? सेंटर के ऊपर, G पर, और G पर आप वेट दिखा दें यहाँ पर फोर डब्ल्यू, ठीक है। And according to question angle at A is two alpha, ये एंगल टू अल्फा है, ठीक है। तो अब ध्यान दो आप, अब इसने पी क्यू क्यों लगाई हुई है, जो P से Q rod लगा रखी है, क्यों लगा रखी है क्वेश्चन के अंदर? ये सिस्टम बना रहे, कोलैप्स ना हो। तो अब ध्यान दो आप, कोलैप्स होने का मतलब क्या हो रहा है? अंदर जाना। अंदर जाने का मतलब क्या होगा? P और Q पर प्रेशर, तो आगे से P और Q की क्या होगी? थ्रस्ट होगी। किस साइड की ओर? बाहर की ओर, ठीक है। तो हम सपोज कर लेते हैं, let capital T equal to thrust in PQ and then to prove, prove क्या करना है अपने को, सिद्ध क्या करना है इसके अंदर, to prove T equal to four W tan alpha, ये हमारा टारगेट है, T इतना होना चाहिए। तो अब हम लोग क्या करेंगे, A फिक्स है, मैंने क्या कहा था, सबसे पहला टारगेट होगा क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है, उसके अंदर फिक्स पॉइंट, फिक्स लाइन या फिक्स प्लेन जरूर होगा, ठीक है। तो यहाँ पर फिक्स कौन है? A। और देखो ये टोटल एंगल टू अल्फा है, डायग्राम सिमेट्रिकली है इस लाइन के, जैसा लेफ्ट के अंदर वैसा ही राइट के अंदर। तो इसका मीनिंग क्या होगा, अल्फा एंगल इस साइड के अंदर और अल्फा एंगल इस साइड के अंदर होगा, रीजन टोटल टू अल्फा है, ठीक है। और उसके बाद फिर मैंने क्या किया, प्रत्येक रॉड की लेंथ कितनी सपोज कर रखी है, ए। अब मैं थोड़ा सा यहाँ पर आपको चेंज करवा रहा हूँ, जब किसी रॉड का मिडल पॉइंट यूज हो रहा हो तो आप उसकी लेंथ टू ए सपोज कर लेना आप, तो इसको टू ए सपोज कर लो आप, ठीक है। इससे क्या होगा, अगर हम इसको ए लिखेंगे तो आधा कितना होगा, ए बाई टू। अगर हम इसको टू ए सपोज करेंगे तो हाफ कितना हो जाएगा, ए हो जाएगा, अपॉन में टू नहीं आएगा। तो सपोज कर लेना प्रत्येक रॉड की लंबाई कितनी है, टू ए है। जब हम किसी भी रॉड के मिडल पॉइंट को यूज करें उस केस के अंदर दो सपोज कर लो आप, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो अब ध्यान दीजिएगा, अब ये हमारे पास देखो आप टोटल टू ए है, यहाँ से लेकर यहाँ तक, हाफ कितना हो जाएगा ए, ओके, तो कैलकुलेशन में हमें आसानी रहेगी। और इस पॉइंट को आप लिख दो एच, सेंटर को एच लिख दो आप, पी और क्यू का सेंटर, ठीक है। और ये एंगल कितना होगा, 90 डिग्री। अब आइए आप इक्वेशन ऑफ Virtual Work, ठीक है, तो इसके बाद लिखो आप इक्वेशन ऑफ Virtual Work, कल्पित कार्य की समीकरण, या फिर आप ऐसा भी लिख सकते हो प्रिंसिपल ऑफ Virtual Work। क्या होता है ये, total Virtual Work equal to zero. जितने भी कल्पित कार्य होंगे उन सभी का जोड़ क्या होगा, जीरो के बराबर होगा। ये इक्वेशन ऑफ Virtual Work होती है। तो अब इस डायग्राम को देखिए आप, यहाँ पर कितने फोर्स हैं, दो हैं, कौन कौन से, टी एंड फोर डब्ल्यू। तो देखो आप टी क्या है, थ्रस्ट, तो थ्रस्ट का मतलब क्या होता है, positive, T into del P Q. देखो टी कहाँ तक है, पी क्यू के अंदर है, जैसे चौक के अंदर फॉर एग्जांपल मैं इसको प्रेशर डालूं तो चौक का थ्रस्ट होगा, ठीक है, तो क्या आएगा, T into del length of the chalk. Okay, ऐसे ही T into del length of P Q. फिर क्या आएगा, प्लस फोर डब्ल्यू। प्लस क्यों लिखा है, बिकॉज फिक्स ऊपर है, वेट नीचे है, तो पॉजिटिव Virtual Work आएगा यहाँ पर। तो ऐसा करने के बाद इनटू में क्या आएगा, देखो आप मल्टीप्लाई में आएगा यहाँ पर ए इंटू जी, ये डिस्टेंस आएगी यहाँ पर, ठीक है, four W del A G equal to zero. और ये क्या है, principle, uh, equation of Virtual Work। तो अब हमारा टारगेट है, हम लोग क्या करें, पी क्यू कैलकुलेट करें और ए जी कैलकुलेट करें, ठीक है। तो देखिए आप डायग्राम, तो लिखो since P Q equal to two P H, ध्यान दीजिएगा ये सेंटर होगा, ठीक है, क्यों सिमेट्री है, तो एच सेंटर होगा, मिडिल पॉइंट होगा, तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, P Q equal to two P H. Okay, और ऐसे ही अगर हम ए जी कैलकुलेट करें तो ए जी कितना होगा, two H, two A H, ऐसे लिखा जा सकता है। ट्रायंगल की प्रॉपर्टी होती है, ध्यान दो आप, कौन सी प्रॉपर्टी, अगर हम किसी ट्रायंगल के एक साइड के अंदर, एक साइड के मिडिल पॉइंट से चलें तो क्या होगा, उसके जो सामने लाइन आएगी उसके दो इक्वल पार्ट करेगा। तो कहने का मतलब ये दोनों क्या होंगे, सेम होंगे। तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, A H plus A H, because दोनों क्या होंगे, सेम। तो क्या लिखा जा सकता है, A G equal to two A H, okay, by property of triangle. हमें अब हमारा टारगेट क्या है, अब हम पी एच और ए एच को कैलकुलेट करें, और ये एक ही ट्रायंगल से हम कैलकुलेट कर सकते हैं, कहाँ से, ए एच पी से। तो लिखिए आप बाई ट्रायंगल, ए एच पी, ठीक है। आप यहाँ पर इसको दिखा सकते हो ऐसे, इस टाइप का ट्रायंगल है हमारे पास, कौन सा, ए एच एंड पी। ये एंगल कितना है, अल्फा, ठीक है, और ये लेंथ कितनी है, ए। डायग्राम देखिए आप, ए, ओके। अब हमारा टारगेट क्या है, पी एच कैलकुलेट करना। ये एंगल 90 है, तो देखो इस एंगल के लिए ये परपेंडिकुलर है, लंब है ये, तो हम लोग क्या जानते हैं, पी अपॉन एच, लंब बटा कर्ण किसके बराबर होता है, साइन अल्फा, ओके। और हम लोग क्या लिख सकते हैं, हम लोग लिख सकते हैं P H equal to A sine alpha. क्यों, A P equal to A है। डायग्राम देखिए आप, ए पुट करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, पी एच आ जाएगा, ठीक है। और पी एच आते ही हम पी क्यू लिख सकते हैं, और ऐसे आप लोग क्या करो, ए एच कैलकुलेट करो। तो नेक्स्ट लिखो आप A H upon A P. बहुत ही सिंपल सा फंडा है यहाँ पर, जिसको कैलकुलेट करना है उसको ऊपर और जो पता है उसको नीचे लिखिए आप। तो ये कैलकुलेट कर रहे हैं हम, ये अपने को पता है ए है। तो अब क्या बनेगा, देखो आप, ये बेस है बी अपॉन एच, आधार बटा कर्ण, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, कॉस अल्फा, ठीक है। तो अगले स्टेप के अंदर A H upon A equal to cos alpha, that is A H equal to हमारे पास क्या आ गया, ए कॉस अल्फा। तो अब पी एच और ए एच आते ही हम पी क्यू और ए जी लिख सकते हैं। तो लिखिए आप नाउ, अगले स्टेप के अंदर आप लिखिएगा P Q equal to twice of P H, P H की वैल्यू ए साइन अल्फा है, ओके। एंड इसी प्रकार ए जी क्या है, that is twice of A H, A H की वैल्यू क्या है, A cos alpha, A cos alpha. और अब आपने क्या करना होगा, इक्वेशन फर्स्ट के अंदर वैल्यू पुट करनी है किसकी, पी क्यू और ए जी की। तो लिखिए बाई वन, बहुत ही सिंपल सा फंडा, डिस्टेंस कैलकुलेट करिए और इक्वेशन ऑफ Virtual Work के अंदर पुट करिए आप, ठीक है। तो क्या होगा अभी, T del P Q that is two A sine alpha, फिर plus four W into del A G, A G means two A cos alpha, और इक्वल टू जीरो। ठीक है, total virtual work equal to zero, right hand side के अंदर जीरो है। और अब हमारा टारगेट क्या होगा, कांस्टेंट को बाहर लिखना, तो दैट इज टू ए टी और साइन का डिफरेंशिएशन। देखो आप साइन का डिफरेंशिएशन क्यों कर रहे हैं यहाँ पर, वेरिएबल कौन है इस सिस्टम के अंदर, जैसे ए पर लटका रहा हूँ तो चेंज कौन हो रहा है, देखो आप एंगल चेंज हो रहा है। ठीक है, तो जो चीज़ चेंज होती है उसका डिफरेंशिएशन करना होता है अपने को। तो क्या आ जाएगा, कॉस अल्फा डेल अल्फा, और ऐसे ही कॉस का करेंगे तो क्या आएगा, माइनस साइन, बट ये कितना हो जाएगा, four into two eight minus eight A W sine alpha del alpha equal to zero. Minus क्यों आया यहाँ पर, कॉस का डिफरेंशिएशन माइनस साइन। और अब आपने कॉमन निकालना है, तो कॉमन क्या आ रहा है, two A del alpha common, तो ब्रैकेट के अंदर क्या होगा, T cos alpha minus four W sine alpha equal to zero. Okay, और अब two is not equal to zero, A is not equal to zero, delta del alpha is not equal to zero, क्योंकि ये टेंड्स टू जीरो होता है और tends to zero is not equal to zero, तो फिर जीरो कौन होगा, ब्रैकेट, इसको जीरो के बराबर रखिए आप। Then T cos alpha minus four W sine alpha equal to zero, तो यहाँ से टी कितना आ रहा है, टी आ रहा है four W sine alpha upon cos alpha, और हम इसको क्या लिख सकते हैं, T equal to four W tan alpha. और यही अपने को प्रूफ करना था, यही प्रूफ करना था। Thrust in rod P Q equal to कितना आना चाहिए, फोर डब्ल्यू टेन अल्फा आना चाहिए। ठीक है, बहुत ईजी है, सिंपल है, मुश्किल नहीं है, थोड़ा ध्यान दीजिए बस आप।